इंडिया में वो किसने शुरू किया था आपका? पोर्चुगीज ने। डच ने कॉटन को प्रमोट किया था, डच ने पैगोडा कॉइन्स भी चलाए थे। क्वेश्चंस को आराम से रिलैक्स होके पढ़ो, दिमाग चलाओ, फिर बताओ। First governor general of Bengal Warren Hasting. Bengal के first governor Robert Clive, Bengal के first governor general Warren Hasting, India के पहले गवर्नर जनरल विलियम बेंटिक और पहले वाइसरॉय थे लॉर्ड कैनिन, है ना। तो ये चार पर्सन याद रखेंगे। तो यहां पे आंसर क्या होगा? Warren Hasting. Real founder of Portuguese power in India Albuquerque, क्योंकि अल्बुकर्क ने 1510 में कैप्चर किया था गोवा, इस वजह से अल्बुकर्क को बोला जाता है real founder of Portuguese power in India. Khalsa Panth हम्म 1699 में स्टैब्लिश होगा खालसा, है ना। खालसा को हेड कौन करेंगे? वो तो स्टैब्लिश करवाएंगे ना। खालसा एक वॉरियर क्लास होगा। अर्जुन देव, अर्जुन देव बेटा इस टाइम पे नहीं है। बंदा बहादुर, खालसा के जो हेड होंगे बंदा बहादुर होंगे, ठीक है। <clears throat> अकाल तख्त नहीं बेटा, तेग बहादुर जी से पहले। जिस टाइम अकाल तख्त स्टैब्लिश होगा सिख कन्वर्ट हो जाएंगे आपके एज अ वॉरियर क्लास में। मैंने बताया था जब पांचवें सिख गुरु कौन थे? अर्जुन देव, उन्हें आपके जहांगीर उनको किल करवाएंगे, उन्हें एग्जीक्यूट करवाएंगे। उसके बाद जो सिक्स्थ गुरु होंगे वो अकाल तख्त स्टैब्लिश करेंगे और सिखों को कन्वर्ट करेंगे आपका वॉरियर क्लास में। तो क्या नाम होगा? गुरु हरगोविंद, है ना। तो गुरु हरगोविंद ने अकाल तख्त, अकाल तख्त का स्टैब्लिश किया और वॉरियर क्लास में कन्वर्ट किया। गुरुमुखी लिपि वाला क्वेश्चन आया था, है ना। गुरुमुखी स्क्रिप्ट आपका किसने वो शुरू करी थी? हम्म, अंगद देव, है ना। गुरु अंगद जो होंगे गुरुमुखी लिपि स्टैब्लिश करेंगे, गुरुमुखी स्क्रिप्ट शुरू करेंगे और वही इनकी बायोग्राफी लिखेंगे।
तेग बहादुर से पहले भी आपका सच्चा बादशाह टाइटल यूज हुआ था अर्जुन देव के लिए, अर्जुन देव के लिए। तेग बहादुर भी यूज करेंगे, सच्चा बादशाह अर्जुन देव भी यूज करेंगे। अर्जुन देव आपके पहले यूज करेंगे, बाद में तेग बहादुर यूज करेंगे। रंजीत सिंह के दो कैपिटल बताए थे, political capital Lahore, religious capital Amritsar. Amritsar का पुराना नाम, अच्छा अमृतसर सिटी स्टैब्लिश किसने किया था? गुरु रामदास ने। तो नाम क्या था? रामपुर नहीं है बेटा, रामदास नगर है ना। चलो डायआर्की, डायआर्की क्या था? डायआर्की क्या था? गवर्नमेंट के दो रोल होते हैं, एक रेवेन्यू कलेक्ट करना और दूसरा एडमिनिस्ट्रेशन को रन करना। तो कौन था जिसने ये दोनों रोलों को डिवाइड किया था कि रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे ब्रिटिशर्स और जितना भी एडमिनिस्ट्रेशन होगा वो कौन हैंडल करेगा? नवाब करेगा। क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव ने जो आपका 1765 में शुरू किया था डुअल गवर्नमेंट, यही डुअल गवर्नमेंट क्या है आपका? डायआर्की, ठीक है। हाँ, ये वाला क्वेश्चन आपको मतलब आपने नहीं पढ़ा होगा। हम्म, हेस्टिंग्स के टाइम पे रंजीत सिंह थे, हेस्टिंग्स 1773 से 85 तक थे, है ना। रंजीत सिंह आपके 1798 के आसपास से शुरू होंगे, 1839 तक रहेंगे। मिंटो के साथ उनकी ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी ऑफ अमृतसर, जो सतलज रिवर के आपके डिस्ट्रीब्यूशन पे था बॉर्डर, और यहाँ पे जो उन्हें वेलकम करेंगे वो करेंगे आपके विलियम बेंटिक, है ना। तो यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे ऑप्शन जो है, आंसर जो है वो है विलियम बेंटिक। वेलकम किया था विलियम बेंटिक ने, लेकिन जो ट्रीटी हुई थी वो लॉर्ड मिंटो के साथ हुई थी। नादिर शाह मोहम्मद शाह रंगीला को कहाँ पे पीटा था? मतलब दिल्ली के जस्ट पास ही। नहीं बेटा, पानीपत तक नहीं हुआ था, करनाल, है ना। तो ये बैटल ऑफ करनाल हुआ था। करनाल में आपका नादिर शाह जो होंगे वो डिफीट करेंगे मोहम्मद शाह रंगीला को। रंगीला दो बार पिटेंगे, दोनों बार दिल्ली के पास ही पिटेंगे, एक बार नादिर शाह, दूसरी बार अहमद शाह अब्दाली। ऑटोनॉमस अवध सादत खान। ऑटोनॉमस बंगाल, यहां पे तो अवध है, इसका सादत खान है। ऑटोनॉमस बंगाल किसने किया था? नहीं बेटा, अवध उसकी बंगाल की पहले कैपिटल क्या थी?
मुर्शिदाबाद। तो बंगाल को फाउंड किसने किया था, ऑटोनोमस किसने किया था? मुर्शीद कुली खान ने। ऑटोनोमस बंगाल का फाउंडर मुर्शीद कुली खान, ऑटोनोमस अवध का फाउंडर सादत खान, है ना। और आपके निजाम उल मुल्क करके जो होंगे असफ जहां, वो अलग करेंगे हैदराबाद को, ठीक है, जिसका जो होगा वो सादत खान। टीपू सुल्तान थर्ड बैटल बोल रहा है वो। वेलेजली 1798 में आए थे, फोर्थ बैटल हुआ था वेलेजली के टाइम पे। वेलेजली से पहले कौन थे? थर्ड बैटल 89 से लेके 92 में हुआ था थर्ड बैटल, ठीक है बेटा। डलहौजी तो 54 में, 54 के टाइम पे है, 1848 से 1854 में डलहौजी। और ये बैटल कब हुआ है आपका? 1789 से 1792 में। बैटल की ईयर भी नहीं याद होंगे तुम लोगों को तो। कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस रहेंगे 1793 में। कॉर्नवालिस परमानेंट सेटलमेंट लाते हैं, देखा था कॉर्नवालिस ने आपका पुलिस सिस्टम शुरू किया था, ठीक है। कॉर्नवालिस ने इंडिया में सिविल सर्विसेज शुरू किए थे। हम्म, ये अच्छा है। सन क्लॉक सुना है, जंतर मंतर सुना है? एक आपका दिल्ली में जंतर मंतर है, एक आपका जयपुर की तरफ जंतर मंतर है। तो जयपुर की तरफ जो जंतर मंतर है जिसे सन क्लॉक भी बोलते हैं, वो आपका किसने एस्टेब्लिश किया था? हम्म, जयसिंह। जयसिंह तो ऑप्शन में ही नहीं है। सवाई जयसिंह, है ना। जयसिंह और सवाई जयसिंह में डिफरेंस है बेटा, है ना। तो यहाँ पे जो एस्टेब्लिश किया था वो आपका सवाई जयसिंह, और सवाई जयसिंह में भी सेकंड है, है ना। सवाई जयसिंह सेकंड है, एसएमएस करके बोल, अच्छा एसएमएस ये नहीं है, ठीक है। चलो अगला, बेसिक एजुकेशन का कंसेप्ट, महात्मा गांधी, है ना। बेसिक एजुकेशन, एलिमेंट्री एजुकेशन आपके लोकल लैंग्वेजेस में हो। एलिमेंट्री एजुकेशन में पहले आपका अभी वाली एजुकेशन नहीं थी, फिफ्थ वाली। वोकेशनल एजुकेशन में इंडिया पे हमेशा से वर्क होता था। वोकेशनल एजुकेशन क्या होती है? आपके जो कोर्सेज होते हैं, जो प्रोफेशनल कोर्सेज जो होते हैं, उस तरीके की एजुकेशन इंडिया में हमेशा से वर्क करती थी। हम लोग आपका जो अभी एलिमेंट्री एजुकेशन है उस पर काम नहीं करते थे। तो ये कंसेप्ट रहेगा आपका महात्मा गांधी का। ये बताया था आपको हम्म, अलीगढ़ मूवमेंट।
सर सैयद अहमद खान जो एएमयू को फाउंड करेंगे उसी को बोला जाता है आपका अलीगढ़ मूवमेंट, है ना। तो अलीगढ़ मूवमेंट जो है वो सर सै-, सर सैयद अहमद खान 1875 में मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, बाद में आपका 1920 में वो कन्वर्ट हो जाएगा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में। चलो अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बताओ। राम मोहन रॉय, क्योंकि उस टाइम पे जो सबसे बड़े सोशल रिफॉर्मर थे राम मोहन रॉय, सती सिस्टम के लिए, विमेन एजुकेशन के लिए जो काम करेंगे उस टाइम पे राम मोहन रॉय। राम मोहन रॉय ने आपका कौन सी सोसाइटी स्टैब्लिश करी थी? 1828 में राम मोहन रॉय एक सोसाइटी स्टैब्लिश करेंगे, एक आपका ग्रुप बनाएँगे। कौन सा समाज था? नहीं बेटा, ब्रह्मो समाज। राम मोहन रॉय स्टैब्लिश करेंगे ब्रह्मो, आर्य समाज शुरू करेंगे दयानंद सरस्वती। ठीक है, ये लिखाया था तुम्हें ब्रह्मो समाज वाला। हम्म, रविन्द्रनाथ टैगोर, ये भी राम मोहन रॉय थे। ठीक है, ये भी कौन थे आपके? राम मोहन रॉय। लास्ट वाले उसमें ये आपको दे भी रखा था इसमें। इजी क्वेश्चन है क्योंकि सीक्वेंस में है, इस वजह से। अलग से पूछते तो आपको टफ होता, सीक्वेंस में है तो इजी क्वेश्चन है। राम मोहन रॉय नहीं है। ठीक है, चलो। स्वामी दयानंद सरस्वती, वो नाम तुमने सुन रखा है इसलिए बोल रहे हो, वो नाम नहीं है। अभिशंकर, गौरी शंकर, दयाशंकर, मूल शंकर, इनका नाम था मूल शंकर। ठीक है, मूल शंकर। दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती 1875 में फॉर्म करेंगे आपका आर्य समाज। दयानंद सरस्वती जो है एक स्लोगन देंगे, गो बैक टू वेदास का जो स्लोगन है वो भी दिया था दयानंद सरस्वती ने। ठीक है, <clears throat> रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन, अच्छा क्वेश्चन है। रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन में आपके first member, first Indian Ram, हाँ नहीं, AC Wadia, AC Wadia first Indian थे जो रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन में आपका, अ, इंक्लूड होंगे। इजी क्वेश्चन है। हम्म, रिपन के टाइम पे, रिपन का टाइम ड्यूरेशन था 81 से 84 तक, यहाँ पे है 1904। बहुत इजी क्वेश्चन है। 1905 में क्या हुआ था? पार्टीशन ऑफ बंगाल किसने किया था? कर्जन ने किया था पार्टीशन ऑफ बंगाल। उस ड्यूरेशन के पास का ही टाइम है 1904। मैंने आपको बताया भी था कर्जन में university commission, irrigation commission, police commission, या फिर आपका जो वो था आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, उसकी फंडिंग बंद हो गई थी, वो दोबारा से शुरू करी थी कर्जन ने। पाकिस्तान, वो सॉरी, पार्टीशन ऑफ बंगाल किया था, कांग्रेस को खत्म करने के लिए पार्टीशन ऑफ बंगाल किया था। और इसी टाइम पे आएगा आपका स्वदेशी एंड बॉयकॉट मूवमेंट। चलो चुन्नीलाल नहीं है, एलिमिनेट हो गया है। नरसी मेहता, ठीक है। तो ये जो सॉन्ग लिखा है वो किसने लिखा है? नरसी मेहता ने। बहुत इजी है, जवाहरलाल नेहरू, है ना। जवाहरलाल नेहरू के दो स्टेटमेंट, एक ये वाला स्टेटमेंट और एक आता है कि जब पूरी दुनिया सो रही होगी तब भारत अपनी आज़ादी के लिए जग रहा होगा, जो आपका 14 या 15 वाली नाइट्स के लिए बोलेंगे आपका नेहरू जी, है ना। तो ये दो, हम्म, हाँ ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये हमने पढ़ चुका है। ऑथर वी डी सावरकर, है ना। 1857 के रिवोल्ट को पहली बार वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो बोला था वी डी सावरकर ने, इसी वजह से अभी मैंने बताया भी था भारत रत्न का जो आपका देने की बोली जा रही थी वो इसी वजह से दे रही, बोली जा रही थी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट एक बार याद रखना।
हम्म, महात्मा गांधी, ठीक है। ये जो स्लोगन था महात्मा गांधी का था, ये मैं पीडीएफ शेयर कर दूँगा। महात्मा गांधी, ठीक है। ये भी जो था वो किसका था? महात्मा गांधी का। ये ज्यादा नहीं बोलते थे। <laughs> नहीं बेटा, grand old man Mahatma Gandhi नहीं थे, दादा भाई नारोजी थे। 1906 वाला जो सेशन था उसमें दादा भाई नारोजी को हेड बनाया था, इसीलिए बनाया था, बहुत रिस्पेक्टेड पर्सन थे, जो आपके मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट थे, दोनों ही रिस्पेक्ट करते थे दादा भाई नारोजी की। Grand old man of India बोला जाता था। ड्रेन ऑफ वेल्थ का जो कंसेप्ट दिया था दादा भाई नारोजी ने दिया था। पहले पर्सन थे, पहले इंडियन थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में एज अ एमपी आपके, अ, सेलेक्ट होंगे या आपके एज अ एमपी इलेक्ट होंगे दादा भाई नारोजी, ठीक है। तो यहाँ पे दादा भाई नारोजी रहेंगे। Poverty and un British rule of India book लिखी थी। उस बुक में पहली बार इंडिया की जो आपका पर कैपिटा इनकम है वो मेजर करी थी दादा भाई नारोजी ने। पर कैपिटा इनकम 1866 से 1867 वाला ड्यूरेशन जो था, 1867-68 वाला जो ड्यूरेशन था उसके लिए ये मेजर करेंगे per capita income. Per capita income almost आपका 20 रुपीस के अराउंड जो है वो एक्सपेक्ट करी जाएगी उस टाइम पे। और यहीं पे इसी बुक में poverty and un British rule of India में ही वो कंसेप्ट देंगे ड्रेन ऑफ वेल्थ का। हम्म, क्या है ना, poverty and un British rule of India, ठीक है। दादा भाई नारोजी, इसी में आपका पर कैपिटा इनकम आएगी, इसी में ड्रेन ऑफ वेल्थ का कंसेप्ट देंगे आपका दादा भाई नारोजी। या ये बुक एंड ऑथर्स में भी आए तो याद रखेंगे दादा भाई नारोजी का ये कंसेप्ट था। ये तो अभी बताया कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में पहले इंडियन जो मेंबर बनेंगे वो थे दादा भाई नारोजी थे। ये भी बता दिया ना, ड्रेन ऑफ वेल्थ दादा भाई नारोजी। चलो ये बताओ, ये अच्छे हैं टाइटल्स हैं ये आपका grand old man of India Dada Bhai Naoroji, iron man Vallabh Bhai Patel, ठीक है। महामना, अरे पहले महामना बताओ, महामना लिखवाया था मदन मोहन मालवीय। फाउंडेशन किया था बीएचयू का, फाउंडेशन किया था आपका हिंदू महासभा का। तो महामना आपके मदन मोहन मालवीय। फ्रंटियर गांधी रहेंगे आपके Khan Abdul Ghaffar Khan. North east sorry north west की तरफ पाकिस्तान वाला जो रीजन है वहां पे एक मूवमेंट चलेगा, लाल कुर्ता आंदोलन, है ना, उसे हम बोलते थे नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर। उस तरफ ये मूवमेंट चलाएंगे आपके लाल कुर्ता आंदोलन, इस वजह से इन्हें बोल दिया जाएगा क्या, फ्रंटियर गांधी। तो यहां से एक मूवमेंट जो इनसे याद रखेंगे वो है लाल कुर्ता आंदोलन, है ना, लाल कुर्ता आंदोलन जो चलाया था आपका किसने, खान अब्दुल गफ्फार खान ने। आनंद मठ बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखी थी आनंद मठ। आनंद मठ से आपका कुछ हमने किया है जो नेशनल उसमें आता है, आनंद मठ बुक से आपने नेशनल एंथम लिया है, नेशनल सॉन्ग लिया है। नेशनल सॉन्ग क्या है, वंदे मातरम, है ना। कौन सी बुक से, आनंद मठ बुक में पहला पैराग्राफ जो है वंदे मातरम वाला, वो नेशनल सॉन्ग आपने अडॉप्ट किया था, ठीक है। राइटर रहेंगे। ये बुक पहले बंगाली में लिखी जाएगी। एक एग्जाम में ये भी पूछा था कि ये बुक आपका ओरिजिनली किस में लिखी गई थी, बंगाली में, बाद में ट्रांसलेशंस होंगे। अच्छा क्वेश्चन है। आइंस्टाइन ने, आइंस्टाइन ने बोला था, आइंस्टाइन ने ही बोला था आपका कि ऐसा कोई पुरुष हुआ था, है ना, जिसने आपका हड्डी मतलब सॉरी लाठी <laughs> और छोटी छोटी चीजें मतलब बिना वायलेंस के आपका इंडिपेंडेंस में पार्टिसिपेट किया था। चर्चिल, है ना, चर्चिल ने हाफ नेकेड फकीर बोला था, कैरॉन करके थे उन्होंने नेकेड फकीर बोला था, है ना, कैरॉन करके थे, फ्रैंकोइस कैरॉन। प्रिजन डायरी नहीं, महात्मा गांधी नहीं है, वी डी सावरकर भी नहीं है, मोरारजी देसाई आफ्टर इंडिपेंडेंस हुए हैं, जयप्रकाश नारायण, बस बस जेपी नारायण धीमे, हाँ, दयानंद सरस्वती आपके go back to Vedas, Dayanand Saraswati ये बताया था।
है ना। भगवत गीता को टाइटल करते थे एज अ मदर। राम प्रसाद बिस्मिल, है ना, ठीक है। ये भी बताया था ओरिजिनल नेम नरेंद्र नाथ दत्त। शिकागो कब गए थे स्वामी विवेकानंद? 1893 में। शिकागो की स्पीच होगी। शिकागो से इंडिया वापस आएँगे 1897 में, स्टैब्लिश करेंगे रामकृष्ण मिशन। इनके जो प-, उसके रिलीजियस टीचर थे रामकृष्ण परमहंस करके हुआ करते थे, जो इनके गुरु थे, तो उनके नाम पे ये शुरू करेंगे रामकृष्ण मिशन, है ना। बेलूर मठ से शुरू करेंगे 1897 में। तो नाम भी चेंज कब करेंगे? जब ये आपका शिकागो जाएँगे, उस टाइम पे इन्होंने नाम चेंज किया था स्वामी विवेकानंद। पहले नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। अच्छा गलत लिख गया है वो, ए है, यहां सही लिखा हुआ है, ठीक है। इनका नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। बाल गंगाधर तिलक, है ना, स्वराज का कंसेप्ट था बाल गंगाधर तिलक का। लोकमान्य टाइटल मिला था 1916 में उन्हें। इजी क्वेश्चन है ना। अच्छा, who is the author of, who is the author of Vande Mataram, है ना, चट्टोपाध्याय। आनंद मठ से लिया था आपने वंदे मातरम, है ना। ये स्टेटमेंट किसका था? जवाहरलाल नेहरू का। ये किसका था? इकबाल का, है ना। इकबाल आपके देंगे सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का जो कंसेप्ट वो था सॉन्ग, वो मोहम्मद इकबाल। मोहम्मद इकबाल ने कुछ और भी किया था, पाकिस्तान सेपरेट जो स्टेट की डिमांड करी थी वो किसने करी थी? इकबाल ने, है ना। हिंदुस्तान हमारा।
Florence Nightingale, twelfth May, twelfth May को नर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। किसके बर्थडे पे? फ्लोरेंस नाइटिंगेल के पे। वॉर्स हुए थे, वॉर्स में बहुत सारे आपके लोगों को बचाने का काम करेंगे फ्लोरेंस नाइटिंगेल, इस वजह से आपका नर्स डे जो सेलिब्रेट होता है वो इनके नाम पे होता है। ठीक है, तो यहाँ पे लेडी विद लैब बोला जाता है फ्लोरेंस नाइटिंगेल को। इजी क्वेश्चन है। बंगाल गैजेट किसने शुरू किया था? जेम्स अगस्टस हिकी ने 1780 में शुरू किया था आपका बंगाल गैजेट। वो कितना मतलब इंटेलिजेंट बच्चा है, अभी आंसर किया है फिर बता रहे हैं William Bentinck. James Augustus Hicky है ना, जे ए हिकी। आनंद मठ है ना, क्योंकि उस टाइम बंगाल में जो आपका नोवेल लिखा जाएगा वो आनंद मठ होगा। कई सारे जो आपके फ्रीडम फाइटर्स होंगे वो इससे इंस्पायर होंगे। ठीक है, तो आनंद मठ जो था आपका याद रखना बाइबल ऑफ पैट्रियोटिज्म भी बोला जाता है आनंद मठ को। बाइबल ऑफ पैट्रियोटिज्म भी बोला जाएगा किसे? आनंद मठ को। अरविंद घोष है ये। काकोरी लूट में अरविंद घोष थे ही नहीं। लाहौर कॉन्स्पिरेसी नहीं, अलीपुर बॉम्ब केस जो था उसमें आपके अरेस्ट होंगे अरविंद घोष। ठीक है, काकोरी कॉन्स्पिरेसी क्या था? काकोरी लूट थी, उसमें अरविंद घोष नहीं थे। चार पर्सन कौन थे काकोरी लूट से रिलेटेड जिन्हें फांसी हुई थी? राम प्रसाद बिस्मिल, राजेंद्र लाहौरी, रोशन सिंह और अशफाक उल्लाह खान। उसे नोट्स पता है, उसे नोट्स में तुरंत वो ढूँढने लगता है। कोई बात नहीं, कम से कम नोट्स तो रिवाइज करोगे ही, है ना। ये बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ब्रिटिशर्स ने एक्सेप्ट किया था कि वो एक नेशनल रिवॉल्ट था। हम्म? हम्म? डलहौजी, कैनन, एलनबोर कोई भी नहीं करेगा ये, है ना। इन तीनों ने ही नहीं किया था आपका।
डलहौजी ने रेलवे, पोस्ट ऑफिस, पीडब्ल्यूडी, आपकी यूनिवर्सिटीज जो है, ये सारे एस्टेब्लिशमेंट डलहौजी के टाइम पे होगा, है ना। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो था वो डलहौजी का था। जब इंडिया में पार्टीशन ऑफ बंगाल होगा उस ड्यूरेशन में आपका इंडिया से बाहर इंडिया हाउस को एस्टेब्लिश किया जाएगा, जहां पे इंडियंस को रेजिडेंस प्रोवाइड किया जाएगा और भी कुछ सपोर्ट दिया जाएगा। तो वो आपका इंडिया हाउस कहां एस्टेब्लिश हुआ था? हम्म? लंदन में एस्टेब्लिश होगा आपका इंडिया हाउस। जो एस्टेब्लिश करेंगे वो क्या, उनका नाम क्या था? श्याम कृष्ण वर्मा, है ना। श्याम कृष्ण वर्मा होंगे जो इंडिया हाउस को एस्टेब्लिश करेंगे। आप रेजिडेंस प्रोवाइड करोगे, अकोमोडेशन और फूड दोगे, उसके अलावा कुछ और चीजें दोगे जिससे मूवमेंट जो है वो आपका कंटिन्यू रहे। लाहौर कॉन्स्पिरेसी, सॉन्डर्स को जो शूट किया था उसे बोला जाता है लाहौर कॉन्स्पिरेसी। किसने किया था? भगत सिंह ने, है ना। तो जनरल सॉन्डर्स को जो शूट किया था भगत सिंह ने, उसे बोलते हैं लाहौर कॉन्स्पिरेसी। ये एस्टेब्लिश हुआ था 1926 में। 1926 में एस्टेब्लिश होगा नौजवान भारत सभा। कौन थे? भगत सिंह, है ना। भगत सिंह यंग थे। कॉलेजेस, कॉलेज के जो स्टूडेंट्स होंगे उनको आपके फ्रीडम मूवमेंट से रिलेट करने के लिए भगत सिंह शुरू करेंगे नौजवान भारत सभा। लीग थे। गदर पार्टी किसने एस्टेब्लिश करी थी? गदर पार्टी कहाँ एस्टेब्लिश हुई थी? गदर पार्टी कौन से इंसिडेंट्स के बाद हुई थी, कौन से इवेंट के बाद हुई थी? <clears throat> 1914 में एक इवेंट हुआ था जिसके बाद 1915 में गदर पार्टी एस्टेब्लिश हुई थी। वर्ल्ड वॉर नहीं बेटा, एक शिप गया था यहां से जापान से, जापान से होते हुए वैंकूवर गया था, कनाडा गया था या यूएस वाले पार्ट में गया था। शिप को वहां पे आपका परमिशंस नहीं मिली थी, शिप वापस आ गया था। कौन सा इंसिडेंस था वो? कोमागाता मारू इंसिडेंस। जापान में एक जगह है कोमागाता, कोमागाता मारू से वो शिप चला था, तो कोमागाता मारू इंसिडेंस। उसके बाद स्टैब्लिश हुई थी 1950 में गदर पार्टी। लाला हरदयाल रहेंगे गदर पार्टी से आपके, है ना। गदर पार्टी का हेडक्वार्टर इजी है। गदर पार्टी इंडिया में नहीं हुई थी, इंडिया के बाहर हुई थी, ठीक है। हेडक्वार्टर सैन फ्रांसिस्को, मॉस्को रशिया में नहीं है बेटा ये। बर्लिन जो है, बर्लिन कहाँ पे, कौन से कंट्री में है? जर्मनी। जर्मनी में भी नहीं हुए, यूएस की तरफ हुई है, सिर्फ आपका सैन फ्रांसिस्को ही है जो यहाँ पे होगा, है ना। तो ये कहाँ होगी आपका? San Francisco. हम्म, सुभाष चंद्र बोस गए थे बेटा 1940 के बाद, 1940 के बाद जाएँगे। 41 वाला जो ड्यूरेशन है, 1941-42 वाला जो ड्यूरेशन है तब रहेंगे। महात्मा गांधी अभी इंडिया ही नहीं आए हैं, साउथ अफ्रीका में थे। हम्म, पिल्लई है ना, चंपकरमन पिल्लई। नाम लिखे हुए हैं, देख लो। हम्म, खुदीराम बोस, प्रफुल्ल चाकी या फिर बिपिन चंद्र पाल और अरविंद घोष। सी, खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी, <clears throat> है ना। ये थ्रो करेंगे बॉम्ब, लेकिन यहाँ पे जो इनकी मेन प्लानिंग थी वो सक्सेसफुल नहीं होगी। जिसे ये किल करना चाहते थे वो पर्सन बच जाएगा, है ना। किंग्सफोर्ड जो है वो बच जाएगा, उसके फैमिली मेंबर्स मर जाएँगे। लास्ट क्वेश्चन, बिरसा मुंडा, मुंडा ट्राइब किस तरफ होती है? छोटा नागपुर, झारखंड वाला एरिया, विंध्याचल सतपुरा वाला जो रेंज है वहां पे मुंडा ट्राइब होती है, वहीं पे ही आपका ट्राइबल रिवोल्ट होगा, ये आपको हिस्ट्री में लिखाया है। ये होगा आपका बिरसा मुंडा जो होगा छोटा नागपुर वाले रीजन में, ठीक है। चलो एक।